जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों सेक्शन 80U आपको पता होगा, disability भगवान ना करे अगर किसी भी व्यक्ति को कोई disability है तो उसको एक डिडक्शन income tax के द्वारा प्रोवाइड कराई जाती है। अगर आपकी नॉर्मल disability है तो पचहत्तर हज़ार रुपये, अगर ये disability थोड़ी सी ज़्यादा है तो आपको एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये फ्लैट ही डिडक्शन मिल जाएगी। दोस्तों इसके अंदर आपको किसी भी तरह के कोई खर्चा करने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपको ये ध्यान देना जरूरी है सिर्फ सिर्फ ओल्ड टैक्स रिजाइम में ही आप इसकी छूट ले सकते हैं। और अगर फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस के लिए आप इसको डिडक्शन को लेना चाहते हैं तो एक एडिशनल फॉर्म भरना पड़ेगा आपको, जो कि form ten आई ई ए के नाम से होता है, टेन आई ए के नाम से होता है। तो इस तरह का disability सर्टिफिकेट आपके पास होना जरूरी है, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपकी जो है income tax पोर्टल पर आपको डालनी पड़ेगी। तो हम income tax dot G O V dot in की वेबसाइट पर आ जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे आने के लिए आपको यूजर आईडी और पासवर्ड का होना जरूरी है। सेकंड ऑप्शन में e file income tax return, इसके नीचे income tax form, file income tax form पर आपको आ जाना है। पहले कोई भी फॉर्म भरने की कोशिश की थी तो आपका यहाँ पे आ जाएगा, अदरवाइज दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, ये सर्च वाला कॉलम आपको दिया जाएगा, यहाँ पे टेन लिखना है, माइनस का निशान लिखना है और आई ए लिखना है। तो फर्स्ट वाले में कुछ नहीं आ रहा तो सेकंड वाले में आ रहा है। ये देखिए deduction to be made in computing total income ten I E A, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों पैन नंबर और सबमिशन मोड ऑनलाइन आ चुका है, फाइलिंग ओरिजिनल है, असेसमेंट ईयर आपका आ जाएगा दोस्तों चौबीस पच्चीस। चौबीस पच्चीस के बाद में हमें कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद में लेट्स गेट स्टार्टेड पर हमें क्लिक कर देना है। अब दोस्तों ये फॉर्म हमें स्टेप बाय स्टेप भरना है। सर्टिफिकेट नंबर आपके पास जो disability सर्टिफिकेट नंबर हमारा 87 है, तो सर्टिफिकेट नंबर आप यहाँ पे डाल देंगे। ये डेट पूछ रहा है दोस्तों, डेट पूछ रहा है कि आपको सर्टिफिकेट कब इशू हुआ था, तो कुछ चीज़ें आपको आपके सर्टिफिकेट में उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पे डालनी पड़ेगी। फॉर एग्जाम्पल हमारा बीस आठ दो हज़ार अठारह को ये सर्टिफिकेट बना था, तो हमें वो डेट यहाँ पे डाल देनी है। इसके बाद में आपसे पूछा जा रहा है please provide detail of medical authority issuing the certificate. तो आपको यहाँ पे ये देखिए नेम ऑफ द उस डॉक्टर का, उस मेडिकल ऑफिसर का नाम आपको डालना है जिसने ये सर्टिफिकेट इशू करके दिया। तो दोस्तों ये हमारा जो अथॉरिटी थी office of civil surgeon Bhiwani, और यहाँ पे इसका एड्रेस देना है आपको, यहाँ पे एड्रेस डाल सकते हैं। इसके बाद में आप उसका जो प्रॉपर एड्रेस जो भी स्टेट है, पिन कोड है, वो डाल सकते हैं। अब यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है क्वालिफिकेशन डेजिग्नेशन ऑफ स्पेशलिस्ट, जिस डॉक्टर ने आपको ये सर्टिफिकेट जारी करके दिया है उसकी क्या क्वालिफिकेशन है, क्या डेजिग्नेशन है, ये भी आपको आपके मेडिकल सर्टिफिकेट पर ही मिल जाएगी। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे आते हैं दोस्तों, तो इस तरह से आपको यहाँ पे signature and seal of authority, यहाँ पे सर्जन मेंबर लिखा है, चेयरमैन लिखा है या आई सर्जन मेंबर लिखा है, जो भी आपकी यहाँ पे दोस्तों उसका पोस्ट होगी वो आपको लिख देनी है। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे पूछा जा रहा है this is to certified that Shri, जो आपके पर्सन का नाम आ जाएगा, यहाँ पे आपका लास्ट नेम मिडल नेम है वो आ जाएगा, फिर इनका फुल नेम आ गया है। इसके बाद में यहाँ पे आ रहा है सन ऑफ, सन ऑफ के अंदर यहाँ पे आपके फादर का नेम आ जाएगा। इसके बाद में यहाँ पे एज लिख दी जाएगी कि इतनी उम्र इस व्यक्ति की हो रही है। एज लिखने के बाद में दोस्तों आपका पैन नंबर आ जाएगा। पैन नंबर लिखने के बाद में आपका आधार नंबर यहाँ पे डाल देना है।
रेजिडिंग एट के ऊपर यहाँ पे आपका पूरा एड्रेस डाल देना है। हालांकि ये आपके प्रोफाइल से एड्रेस इन्हें उठा लेना चाहिए था, लेकिन फिर भी आपका डोर नंबर या आपका पिन कोड, आपका जो पोस्ट ऑफिस है, एरिया है, डिस्ट्रिक्ट है, स्टेट है, ये आपको सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर पूछा जा रहा है। रजिस्ट्रेशन नंबर किसका होता है? हालांकि यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन बना हुआ है कि रजिस्ट्रेशन नंबर किसका होगा, लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इन्होंने जो डॉक्टर्स वगैरह हैं जिन्होंने अपनी स्टैंप लगा रखी है, तो यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा हुआ है, तो इस रजिस्ट्रेशन नंबर का आप यूज यहाँ पे कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दिया है। इज ए पर्सन विद, अब यहाँ पे दो तरह की disability आपसे पूछ रहा है। अगर आपकी नॉर्मल disability है तो यहाँ पे लेंगे, और अगर आपने पचहत्तर हज़ार की छूट लेनी, अगर आपने सवा लाख की छूट लेनी है तो सेवर disability आप आ जाएंगे। अब सफरिंग फ्रॉम पूछ रहा है कि किस चीज़ से ये ग्रसित है, तो यहाँ पे इस तरह की मल्टीपल या ये देखिए जो भी आपकी disability आपके ऊपर एप्लीकेबल होती है तो ठीक है, अदरवाइज सिंपली मल्टीपल पर कर देंगे। दिस कंडीशन इज, यहाँ पे प्रोग्रेसिव और नॉन प्रोग्रेसिव है, इसका मतलब ये होगा कि ये कंडीशन आगे जाके इनकी सही हो जाएगी तो प्रोग्रेसिव में लिखना है, अदरवाइज नॉन प्रोग्रेसिव पे आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। अब आपको लिखना है लाइकली टू इंप्रूव और नॉट लाइकली टू इंप्रूव, क्या ये आगे वाले टाइम में सही हो जाएगी तो लाइकली टू इंप्रूव कर दें, otherwise not likely to improve आपको यहाँ पे कर देना है। अब री असेसमेंट इज आपको रिकमेंड किया है या नॉट रिकमेंड किया है, मतलब आपको फिर से बार बार इसको चेक करवाना है नहीं करवाना है, तो हमने रिकमेंड नहीं किया है तो ये हाईलाइट नहीं होंगे। अगर आपको रिकमेंड किया है तो कितने टाइम बाद किया है वो यहाँ पे आ जाएंगे। इसके बाद में अटैच फाइल के अंदर आपका जो भी disability का सर्टिफिकेट था दोस्तों वो आपको डाल देना है, अपलोड कर देना है, वो पीडीएफ के अंदर होना बहुत ज़रूरी है और पाँच एमबी से कम का होना चाहिए। अब वेरिफिकेशन में आपका नाम, आईपी एड्रेस और प्लेस आ जाएगा, तो इस प्लेस को और यहाँ पे आपको डाल के आपकी डेट यहाँ पे आ जाएगी दोस्तों। इसको डालने के बाद में आपको प्रीव्यू कर लेना है। तो जैसे आप प्रीव्यू करेंगे सारा का सारा भरा हुआ फॉर्म आपको यहाँ पे दिखा देगा। एक बार फिर से आप चेक कर लेंगे। अब प्रोसीड टू ई वेरीफाई आपको क्लिक करना है, फिर से आपको यस पे क्लिक करना है। जैसे आप itr को वेरीफाई करते हैं, I would like to verify using Aadhaar OTP पर आपको क्लिक कर देना है। ये क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। आई एग्री पर क्लिक करके जनरेट आधार ओटीपी आपको कर देना है। जैसे ही जनरेट आधार ओटीपी आप करेंगे तो आपके आधार कार्ड वाले नंबर पर एक ओटीपी चला जाएगा, वो आपको यहाँ पे डाल देना है। तो ओटीपी डालने के बाद में आपको वैलिडेट के ऊपर क्लिक कर देना है। आपसे एक बार फिर से पूछेगा कि आप सच में इस फॉर्म को सबमिट करना चाहते हैं, आपको यस कर देना है। तो सबमिटेड सक्सेसफुली हो चुका है, ट्रांजैक्शन आईडी आ गई है, एक्नॉलेजमेंट नंबर आ गया है। तो दोस्तों इस एक्नॉलेजमेंट नंबर को जब आप itr भरेंगे डिडक्शन वाले कॉलम में डाल करके क्लेम कर लेना है। तो itr भरने के लिए जब भी आप जनरल इन्फॉर्मेशन में आएंगे, do you wish to exercise option एक सौ पंद्रह बी ए सी सिक्स, ये कहता है कि आप न्यू टैक्स रिजाइम में जाना चाहते हैं तो इसको नो रखें और ओल्ड में जाना चाहते हैं तो यस रखें। तो हमें यहाँ पे यस करना पड़ेगा अगर आप 80U की छूट लेना चाहते हैं। इसके बाद में हमने यहाँ पे कंफर्म कर दिया है। अब आपको आपकी इनकम डाल देनी है, फिर टोटल डिडक्शन में आपको आ जाना है। जैसे ही टोटल डिडक्शन में आएंगे आपको यस नो पूछा जाएगा। तो ये देखिए आप 80U की छूट लेना चाहते हैं या नहीं, इसको आप यहाँ पे यस करें।
यस करने के बाद में आपको सिंपली क्या करना है, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे अब आपको 80U का अलग से एक कॉलम यहाँ पे दिखाई देगा। ये देखिए 80U, इस 80U में आपको यहाँ पे एडिट करना है। एडिट करने के बाद सेल्फ विद सेवरल disability एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये अमाउंट आ रही है। अब डेट ऑफ 10 IEA, कब आपने ये 10 IEA भरा था, तो आज हम 18 तारीख को भर रहे हैं। इसके बाद में इसका एक्नॉलेजमेंट नंबर आपको पता होगा, इस तरह का एक्नॉलेजमेंट नंबर भी आपका यहाँ पे जारी होता है, जो कि आप जब इसको भर देते हैं फॉर्म को, ये भरने के बाद में आपको यहाँ पे डाल के सेव पर क्लिक कर देना है। बाकी का प्रोसेस बिल्कुल सेम रहेगा, आप अपनी डिडक्शंस, क्लेम, टीडीएस, इनकम सब डाल सकते हैं। लेकिन 80U का हमने स्पेशली इस वीडियो में आपको बताया कैसे आपको 10 IEA form भरना है और itr के अंदर कैसे उसका आपको क्लेम करना है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, इस वीडियो को उन सभी लोगों में शेयर करें जो 80U की छूट लेना चाहते हैं या उनके घर में कोई ऐसा व्यक्ति है और इसको अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमें सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।